नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे mithapur bus stand को लेकर। Bihar की राजधानी Patna में स्थित mithapur bus stand 15 जुलाई से पूरी तरह से बंद हो जाएगा। इसकी जगह सभी यात्री बसें Bairia स्थित नवनिर्मित patliputra bus terminal में खुलेगी। बुधवार को नगर विकास एवं आवास विभाग के प्रधान सचिव Anand Kishor ने अफसरों के साथ समीक्षा बैठक में यह निर्देश दिया कि इस फैसले के लागू होने के बाद Patna Junction से बस स्टैंड की दूरी दोगुनी से अधिक हो जाएगी। वहीं patliputraJunction और दानापुर रेलवे स्टेशन पर ट्रेन छोड़ने पकड़ने वाले लोगों को भी अब बस स्टैंड तक पहुंचने में काफ़ी अधिक दूरी तय करनी होगी। ऐसे में सबसे ज़्यादा परेशानी उन लोगों को होगा जिन्हें ट्रेन से उतरने के बाद बस के माध्यम से अपने अपने घर जाना होता है, क्योंकि mithapur bus stand रहने पर यात्री आसानी से आ जा सकते थे, लेकिन अब उन्हें ज़्यादा दूर आना जाना पड़ेगा। उन्होंने पथ निर्माण विभाग के कार्यपालक अभियंता को निर्देश देते हुए कहा कि 15 जुलाई से पूर्व जीरो माइल से patliputra bus terminal से संपर्क पथ को चौड़ीकरण का कार्य पूर्ण कर लें। इसके साथ ही बस टर्मिनल के निकट पुलिया का निर्माण भी 20 जून तक कर लें। बुडको के प्रबंध निदेशक को मानसून में भी निर्बाध रूप से काम जारी रखने को कहा गया है। वहीं ट्रॉली माउंटेन पंप की सुविधा सुनिश्चित करने का निर्देश भी दिया गया है। आपको बता दें कि नए बस टर्मिनल में फिलहाल जहानाबाद और गया जिले की बसों का परिचालन हो रहा है। प्रधान सचिव ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया कि 15 जून से नालंदा, नवादा, शेखपुरा और जमुई की यात्री बसें भी patliputra bus terminal से संचालित करने की आवश्यकता की कार्रवाई पूरी कर लें। इसी प्रकार से धीरे धीरे 15 जुलाई तक के लिए सभी जिलों की बसों को नए बस स्टैंड से संचालित करने का भी प्लान बना ले। अफसरों को कहा गया कि patliputra bus terminal से पहले तल्ले की भांति भूतल पर भी शौचालय, यूरिन और पेयजल की सुविधा देने का निर्देश अफसरों को दिया गया, ताकि आम यात्रियों को किसी प्रकार की कोई परेशानी न हो। प्रधान सचिव ने कहा कि Patna राजधानी होने के साथ साथ प्रतिष्ठित अध्ययन केंद्र, आर्थिक गतिविधियों एवं चिकित्सा सुविधा का भी केंद्र है। राज्य के विभिन्न जिलों के साथ अन्य राज्यों के आम नागरिकों का बसों के माध्यम से भी काफ़ी आवागमन होता है। ऐसे में नए टर्मिनल को नई सुविधाओं के साथ तैयार कर लिया जाए। इधर बैठक में Patna के जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने कहा कि जिला प्रशासन patliputra bus terminal के सभी बसों का संचालन करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। उन्होंने कहा कि स्वयं patliputra bus terminal तथा मीठापुर के वर्तमान बस स्टैंड का निरीक्षण किया। बुडको के प्रधान निदेशक रमन कुमार ने कहा कि patliputra bus terminal पर जल जमाव से निपटने के लिए भी कार्रवाई की गई। उन्होंने कहा कि 15 जुलाई से mithapur bus stand से सभी बसों का संचालन बंद कर दिया जाएगा और ये सभी बसें अब patliputra bus terminal से खुलेंगी। इसके लिए जिला प्रशासन द्वारा तैयारी कर ली गई है एवं सही प्रकार की कार्रवाई की जा रही है। तो आपको बता दें कि ये Bihar के लिए एक बड़ी खबर है, क्योंकि इससे पहले जितनी बसें थी वो mithapur bus stand से खुलती थी। अब जो वह Bairia स्थित patliputra bus terminal से जो है ये अब सारी बसें, सभी जिलों की बसें खुलेंगी। फिलहाल 15 जून से जो है तीन जिलों के लिए नालंदा, नवादा और के लिए जो है बसों के परिचालन की बात कही गई है। तो ये थी मीठापुर बस स्टैंड को लेकर जानकारी। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।